हेलो फ्रेंड, राधे राधे, कैसे हो आप सब? आई हो अच्छे ही होंगे। तो ठंड में मैं एक बहुत अच्छी रेसिपी ये डाल रही हूँ, जो है मेथी की लड्डू, जो काफ़ी ही फ़ायदेमंद होती है शुगर वालों के लिए, कोलेस्ट्रॉल वालों के, हर किसी को फ़ायदा होती है, दर्द जोड़ों की जो इसके होती है वो सबको भी फ़ायदा होता है। तो देखिए मैं कैसे बनाई हूँ, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स दी हूँ, जिसमें से सबसे ज़्यादा तो मुझे इसमें मीठी शुद्ध घी का लगा, शुद्ध घी भी मेरा बहुत अच्छा दिया। डेढ़ कटोरा हम दिए हैं इसमें मेथी का दाना, जो घर पे मेरा शुद्ध तैयार किया हुआ फ्रेश था, वो इधर बादाम दिए हैं, इधर काजू दिए हैं, इधर किशमिश दिए हैं, इधर अदरक दिए हैं, आप सौंठ भी दे सकते हैं। और उसके बाद उधर दिए हैं मैं छुआरा और जायफल, किशमिश और बड़ी इलायची, बेसन, आटा सब चीज़ में दे दी हूँ और गोंद भी दी हूँ। तो आप देखिए मैं इसको कैसे तैयार की हुई हूँ और फिर मैं कैसे इसे बनाई हूँ। तो देखिए चीनी भी दी हूँ और गुड़ भी दी हूँ। तो अगले गोंद की लड्डू मेरा थोड़ा कम हो गया था तो मैं दोनों चीज़ इस बार दी हूँ। मेथी को मैं अच्छी तरीक़ा से दरदरा सा ग्राइंड कर ली हूँ। ग्राइंड करने के बाद मैं दूध में उसे मिला के फूलने दे दी हूँ थोड़ा देर, चार पाँच घंटा सोख करने मैं दे दी हूँ। और जितना दूध लगा पूरा दूध दे के मैं इसे चार पाँच घंटा रेस्ट करने दे दी हूँ। तो जब मैं रेस्ट करने दे दी हूँ तो मैं फिर इधर सारे ड्राई फ्रूट को रोस्ट की हूँ। देखिए दूध उतना ही देना है जितना इसमें लग रहा है उतना मैं डाल रही हूँ। इसे मिलाते हुए मैं सारा दूध को गुठलियाँ ना हो, ग्लम्स नहीं हो, अब ढक दी हूँ। अब चीनी को ग्राइंड कर रही हूँ। चीनी जब मेरा ग्राइंड हो जाता है तब फिर मैं इधर बादाम को रोस्ट कर रही हूँ। तो देखिए बादाम भी मेरा रोस्ट हो रहा है, लाल बादाम भी दी हूँ और मैं वो पिस्ता बादाम भी दी हूँ, काजू भी दी हूँ, सारा जितना आप ड्राई फ्रूट जितना दे सकते हैं उतना दे। मेरे राशन में जितना भी था तब तक मैं उतना दे दी हूँ, लेकिन आपकी इच्छा आप जितना दे सकते हैं या नहीं भी दे सकते हैं, इसे आप नहीं देना चाहते और इसको ये कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। और खसखस की बीज भी दी हूँ और ये भी डाली हूँ इसमें खरबूजे की बीज भी। तो सब चीज़ मैं रोस्ट कर ली हूँ। अब मैं गोंद को फ्राई कर रही हूँ। तो शुद्ध घी मैं डाल चुकी हूँ, देसी शुद्ध घी है, और थोड़ा थोड़ा गोंद इसमें मैं देते जा रही हूँ और मैं इसे अच्छी तरीक़ा से फ्राई करके निकाल रही हूँ। देखिए कितना अच्छा से मेरा गोंद फ्राई हो गया, लावा के तरह फूट चुका है और देखने में बहुत अच्छी हो गई है। इसी तरीक़ा से मैं सारा गोंद निकाल ली हूँ। उसके बाद मैं इसे ठंडा होने दे दी हूँ। उधर मेरा ड्राई फ्रूट भी ठंडा हो रही है।
इसी घी में बचा हुआ में हम बेसन भी डालेंगे। तो फिर बेसन को मैं अच्छी तरह से ब्राउन होने तक भूंज लूँगी शुद्ध घी में और सोना हो, सुनहरा होने तक अच्छी तरीक़ा से भूंजना है, सारे लम्स को तोड़ना है, लम्स एक भी नहीं रहना चाहिए, ना तो बेसन में, ना तो आटा में, नहीं तो वो स्वाद ख़राब हो जाएगी। इसी तरह से भूनते हुए तब तक भूजे जब तक ये सुनहरा नहीं हो जाए और सारे लम्स छूट ना जाए, उतना देर तक आप भूंजिए। देखिए मेरा ब्राउन हो चुका है, सुनहरा हो चुका है और अब मैं बेसन निकाल ली हूँ। इसी में कढ़ाई में मैं आटा दे रही हूँ। तो शुद्ध घी डाल चुकी हूँ, आटा को भी मैं इसमें डाल के पूरा अच्छी तरीक़ा से पका लूँगी। और एक भी लम्स नहीं होना चाहिए, ना आटा में ना बेसन में। और दोनों को सुनहरा तक भूनना है। जब अच्छी तरीक़ा से भुना जाएगा तब फिर मैं आगे का प्रोसेस करूँगी। तब तक से सारे लम्स को तोड़ना ज़रूरी है, उसे तोड़ रही हूँ। तो इस तरीके से मैं बनाते जा रही हूँ। फिर जब मेरा आटा भुंजा के निकल जाएगा, देखिए सुनहरा हो चुका है, ये निकल जाएगा।
तो देखिए ये ड्राई फ्रूट
मेरा ग्राइंड किया हुआ है, अब मैं निकाल ली हूँ। और इधर मेरा काली मिर्च पाउडर है, अदरक है, आप सौंठ भी दे सकते हैं, और जायफल है। और चार पाँच घंटा मेरा ये सोख कर चुका है मेथी। तो पहले मैं ड्राई फ्रूट को शुद्ध घी में भूनने के लिए तैयार कर रही हूँ। और सारे ड्राई फ्रूट को एक साथ मैं अब इसे शुद्ध घी में भूज रही हूँ, जो काफ़ी अच्छी तरीक़ा से मेरा पक जाएगा। देखिए ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, सबको मिला के एक साथ शुद्ध घी में भूनना है इसे। जब ये सारे भुंजा जाएँगे तब मैं इसमें मेथी भूनूँगी। तो इसकी भी लम्स को तोड़ना पड़ेगा, नहीं किसी भी चीज़ में लम्स नहीं होना चाहिए। लम्स होने के बाद ये गलत हो जाता है, ख़राब हो जाता है। तो देखिए कितना अच्छा से मैं इसे तोड़ रही हूँ। और इसमें सारे ड्राई फ्रूट में भी घी होती है, तेल होती है, तो वो निकल रही है, फेन फेन दाना दाना हो रहा है। देखिए कितना अच्छा हो रहा है। और सब दाना को तोड़ रही दी सब लम्स को, और इसे भूंज रही हूँ। अब इसी में मैं गोंद भी डालूँ, इधर गोंद को मैं चूर के रख ली हूँ। और देखिए इसे ड्राई फ्रूट मैं निकाल ली और इसमें गोंद भी मिला दूँगी। सारा गोंद को साफ, ड्राई फ्रूट को साफ करके निकाल रही हूँ। अब इसी कढ़ाई में मैं मेथी भी भूंज लूँगी। जब मेथी भुंजा जाएगा तब सबको मिला दूँगी।
अब मैं इसमें
मैं मेथी को फ्राई करने के लिए घी डाल रही हूँ, तो इसमें थोड़ा ज़्यादा मुझे देना है, कारण ये तो मेरा ज़्यादा मात्रा में क्वांटिटी है इसके, तो इसमें तो ज़्यादा शुद्ध घी मेरा लगेगा। तो देखिए इसमें मैं ज़्यादा डाल रही हूँ। और जब मेरा सब फ्राई हो चुके, हो जाएगा, तब सबको मिक्स करूँ। गोंद मेरा इतना अच्छा से फ्राई हो चुका था उधर कि मैं उसे क्रश कर चुकी थी। और जब सारा चीज़ मेरा क्रश व्रश हो गया, सारा फ्राई हो गया, तब अब मेथी को फ्राई करके सबको मिक्स करूँगी और इसकी भी लम्स तोड़ूँगी।
गोंद मेरा
इतना अच्छा से फ्राई हो चुका था कि उसे ग्लास के पिछले हिस्सा से मैं उसे क्रश की थी, जो मेरे पिछले वीडियो आप देख सकते हैं। जब पूरा अच्छा तरीका से गोंद फ्राई होता है तो वो खुद ब खुद क्रश कीजिए ग्लास के पीछे हिस्से से तो आपसे आप चूर हो जाएगी और नहीं तो वो कड़ा रह जाता है। तो मैं बहुत अच्छी तरीक़ा से मेरा गोंद क्रश फ्राई हो चुका था, जो क्रश कर चुकी हूँ। अब इसकी सारे लम्से मुझे तोड़ना है, मैं इसके लम्स तोड़ रही हूँ। जब सारी लम्स टूट जाएगी, अच्छी तरीक़ा से फ्राई हो जाएगी, तब इससे घी छोड़ना शुरू हो जाएगा। और इतनी घी मेरे इसमें मेथी के लड्डू में हो गई है। तो देखिएगा फ्रेंड क्या कितना आ, मतलब हाथ से गिरना शुरू हो गया है और कढ़ाई में जमा हो गई है। सारे चीज़ में घी घी करके और काफ़ी हेल्दी और स्वादिष्ट मेरी ये लड्डू बनी है। कलर देखिए कितनी अच्छी हो गई है। इसमें मैं बेसन अब डाल रही हूँ, जो मैं फ्राई करके रखी थी, बेसन, आटा, सारा चीज़। इधर ये आटा भी डाली, बेसन भी डाली और इसको मैं मिला लेती हूँ अच्छी तरीक़ा से। और ये रही ड्राई फ्रूट सारे और गोंद सारा सारा चीज़ इसमें मैं अब मिला लूँगी। मिलाने के बाद तब मैं इसे लड्डू बनाना शुरू करूँगी, जो बहुत अच्छी और बहुत स्वादिष्ट बनी है, बहुत हेल्दी बनी है। इस ठंडा में जो भी खाएँगे वो समझ जाएँगे कि इसमें कितनी खूबियाँ हैं और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये। हर किसी के लिए ये फ़ायदे, सबसे ज़्यादा तो शुगर वाले के लिए फ़ायदेमंद होते हैं ये मेथी की लड्डू। एक लड्डू खाने के बाद उसको दिन भर बहुत अच्छे लगे अनुभव होगी। ये चीनी पिसा हुआ है, पहले मैं इसे दे दे रही हूँ, फिर बाद में गुड़ भी डालूँगी ताकि ज़्यादा अच्छा हो। ये है भुजा हुआ तिल और सौंफ, उसके बाद जायफल और ये है अदरक, सब चीज़ डाल रही हूँ। और खरबूजे की बीज, जितना चीज़ फ्राई की थी सारा चीज़ एक साथ अब मिक्स कर रही हूँ। अब मेरा ये लड्डू के लिए लायक तैयार हो चुकी है और मैं इसे सब मिला के एक एक करके सारे लड्डू बनाऊँगी।
इस तरीके से ये
ये लड्डू जब बनाएँगे तो बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी, कारण मेथी कड़वी होती है, फिर भी इतना स्वादिष्ट ये लगेंगे कि बच्चे बड़े सबको स्वाद स्वादिष्ट लगेगा और सब खाने के लिए चाहेंगे और बहुत अच्छी तरीक़ा से ये खा लेंगे। इतना अच्छी ये लड्डू बनी है। मिलाते मिलाते अब देखिएगा कि कितना सारा ये हो गया है घी घी पूरा मेरा और कितना अच्छा हो गया है लड्डू। सब ताकि हम हेल्दी सब चीज़ जो पड़ा है, बच्चे सबको भी खाने में बहुत आनंद आता है। इस तरह से आप लोग भी बनाएँ और एक लड्डू रोज़ खा के अनुभव करें कि ये लड्डू कितनी हेल्दी और कितनी अच्छी बनी है। देखिए, अब इसमें मैं गुड़ डाल रही हूँ। इसे भी अच्छी तरीक़ा से पका लूँगी गुड़ को पकने तक। मैं इसमें थोड़ा सा चलाऊँगी अभी, नहीं तो कच्चापन आ जाएगा, गुड़ थोड़ा सा पक जाएगा, तब मैं इस गैस बुझा के उसे नीचे उतारूँगी। अब देखिए कितना अच्छा घी और गुड़ का मिश्रण चीनी तीनों का हो गया है और कितनी अच्छी कलर भी आ चुकी है और कितना अच्छा से सब चीज़ मेरा मिल गया, ना एक लम्स भी हुई है। और देखिए अब तैयार हो गई है। घी देखिए कितना मेरा बहने लगा है, गिरने लगा है। काफ़ी हेल्दी मेरी बन चुकी है लड्डू और धीरे धीरे उठा उठा के एक एक लड्डू मैं बनाते जा रही हूँ। घी से हाथ पूरा लप लप हो रहा है। देखिए किनारे में मेरा घी घी ही हो गया। इस तरह के लड्डू खाने से बहुत हेल्दी और बहुत फ़ायदेमंद हो गए और ज़रा भी कड़वा नहीं लगेंगे। तो इस तरह के लड्डू आप लोग भी बनाएँ, खाएँ, ठंड का अनुभव नहीं हो, वो आनंद उठाएँ। और यदि मेरे वीडियो अच्छे लगे, मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, फिर मिलूँगी अगली वीडियो में।